अस्सलाम अलेकुम वेलकुम बैक टू मैं चानल कुक विट मावीश तो बिसमिल्ला रह्मार रह्म के साथ शुरू करते हैं जबर दृस्ती चिकन सिक्स्टी फाय के रेसेपी जो आप रमजानों भी बना सकते हैं और एद पर भी ट्राइ कर सकते हैं तो उसके लिए मैंने यह है मैं यहां पर बोन के साथ ले रही हूं आप चाहे तो बोन लेस भी ले सकते हैं उसे मैं अच्छे से वाश करके निधार लिया है यहां पर मैंने एक बॉल में टूटी स्पूंज इतनी कश्मीरी लाल में चैट कर दी और देड़ चमत जितनी देगी में चैट कर दी और चार च्षोटे चमत जो है बने पावडर शामिल कर दूँगे मैं इसने विछार खुटी चमत जो है हलती पावडर कर दूंगी 2 और एक च्टी चमत गरम असाला शामिल कर दूंगी और और वन फॉर्थ टीस्पून जितने काली मुचों का पाउडर एड़ कर दूंगी और वन टीस्पून जितना नमक शामिल कर देंगे और यहां पर बिल्कुल पिंच के करीम मैंने राइट फूट कर लिया है आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं यह और यहां पर मैंने दो बड़े और दो च्टे चमच मैंना यह अध्र पिस्ट बैख कर दिया और रिस अच्छे से मिक्स कर लिया है अभी हम इसमें इसमें इस्तों माज्ट कर देंगे और इसे बहुत बम सलेंगे मिक्स कर लेने के बाद हम इसमें एक अंडा शामिल करेंगे और तीन चोटे जम्मत कौन फ्लार के एड़ करेंगे तो और इधरी टेबल स्पून है और इसे भी बहुत इच्छे से मिक्स कर लेंगे हम और आदे गंटे तक मैरिनेट होने रख देंगे तो देखिए आदे गंटे की बाद चिकन जो है बिल्कुल रैडी है यहां पर मैंने तील को मेडियम गरम कर लिया है और स्टेट आवे हम इसमें चिकन के पीसी साइट कर लेंगे और स्टार्टिंग में हमें बिल्कुल भी इसमें चमच नहीं चलाना है क्योंकि इसके उपर ए सब्सक्राइब के लिए तरह यहां हम इसे तारेक लिए तो पहर सबसे पहले हम ने यहां पर आफ कप दही ले लिया है तो यहां पर वन अना हाफ टेबल स्पून जो है कॉन फ्लार शामिल करूंगी इसे भी अच्छे से मिक्स करकर हम साइड में रख लेंगे और हम बगार की तैयारी करेंगे तो बगार के लिए मैंने यहां पर 3-4 टेबल स्पुन जितना ओयल गरम कर लिया है उसके अंदर हम 18-20 करी पत्ता शामिल करेंगे उसे थोड़ा सा फ्राय हो जाने देंगे और अभी इसमें मैंने 5-6 जो हरी मिर्चे है स्लिट करके उसमें एड कर दी है उसे भी थोड़ा सा फ्राय कर लेंगे और इसमें स्टेट आवे जो हम दही एड कर देंगे और इसमें बिल्कुल इसे स्टर करते रहना है ताकि यह करडल ना हो और इसका कलर चेंज होने तक इ अब देखिए आप देख सकते हैं तेल सर्फस पर आ चुक है इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है तो अभी हम इसमें फ्राय चिकन एड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता तक देख सकते हैं इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो रहा है अभी और मज़िद इसका कलर चेंज होगा बीच बीच में हम इसे स्टार करेंगे तो यह देखिए बिलकुल रैडी है मैंना गैस का फ्लेम बन कर दिया है चिकन सिक्टीफाइ बिलकुल रैडी है उम्मीद करती हूं आपके मज़िदा से चिकन सिक्टीफाइ की रेसिप अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी है तो इसे लाइक जोर कीजिए में आपकी जिये बिलकुल स्री है आपके आपके फैमले का खायल रखना दूआ मैद रखना तब तक के लिए अल्ला हफीज